हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे option chain के बारे में, Open Interest के बारे में और कैसे आप इस strategy को अपना के ऑप्शंस में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। मैं ट्राई करूँगा कि मैं आपको काफ़ी अच्छे तरीके से ये चीज़ समझा पाऊँ, बट ये चीज़ आपको खुद भी थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको समझ में आएगी और उसके बाद ही आपको होल्ड होगा उस चीज़ के ऊपर। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज ऑप्शन और Open Interest के बारे में। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये Open Interest एक्चुअल में होता क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Open Interest लिखा हुआ है, change in O I, O I मतलब Open Interest. कोई भी ट्रांजैक्शन के बीच में दो लोग इन्वॉल्व होते हैं, एक होता है बायर, एक होता है सेलर। Option trading में सेलर को बोलते हैं अंडरराइटर्स, बट आसान शब्दों में हम लोग इसे अभी सेलर्स के हिसाब से ही पॉइंट आउट करेंगे। सो सपोज बायर ने एक लॉट बाय किया है तो सामने वाले सेलर ने भी एक लॉट सेल किया है, तभी जाके ट्रांजैक्शन कंप्लीट हुआ है। सो फिलहाल के लिए एक लॉट जो है वो मार्केट में ओपन है। ये जो एक लॉट है इसे हम कहते हैं Open Interest. जब तक ये जो बायर है ये अपना ट्रांजैक्शन सेटल नहीं करता, यानी कि जो उसने लॉट बाय किया है वो सेल नहीं करता, और ये जो सेलर है वो स्क्वायर ऑफ नहीं करता, यानी वो बाय नहीं करता, तब तक ये वन लॉट ओपन रहेगा। जब ये बायर अपना सेल कर देगा और सेलर अपना बाय कर लेगा तो ये लॉट ज़ीरो हो जाएगा और Open Interest क्लोज हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। सो क्लियर है Open Interest एक्चुअल में होता क्या है। जितने भी लॉट्स ओपन है मार्केट में जिसका ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, दैट इज़ Open Interest. अब यहाँ पे बायर के तरफ से मैं ज़्यादा बायर में ज़्यादा फोकस करूँगा, क्योंकि सेलर के लिए अगर आप कोई भी ऑप्शन सेल करते हो ना, तो सेल करने में क्या होता है, सेलर को चाहिए होता है बड़ा मार्जिन, क्योंकि एक लॉट सेल करने के पीछे आपको पचास से सत्तर हज़ार रुपये का मार्जिन चाहिए होता है आपके अकाउंट में, जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम लोगों के पास नहीं होता है। तो इसीलिए लोग क्या करते हैं, बाई करते हैं। अब बायर या तो बेवकूफ़ बनता है या तो बादशाह बनता है। अब देखते हैं कि बायर अगर आप बाई कर रहे हैं तो आपको क्या बाई करना चाहिए जिससे आप बादशाह बने, ना कि बेवकूफ़ बने। इन सिंपल वर्ड्स, आपको पैसा कमाना है ना कि पैसा गंवाना है और प्रॉफिट बनाना है। सो लेट्स सी कि हम वो चीज़ कैसे कर सकते हैं।
यहाँ से ये मैं निकाल देता हूँ। अब चलते हैं option chain की तरफ। ये है एनएसई की वेबसाइट। आप option chain अगर गूगल करेंगे तो आपको ये पहला पेज मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी लिया है, कल के दिन की एक्सपायरी ली है और ये पूरा डेटा है। अब इसमें सबसे ज़्यादा ये कॉल साइड है, ये पुट साइड है। अब सबसे ज़्यादा Open Interest यानी कि सबसे ज़्यादा लॉट्स कहाँ पे पेंडिंग है, ट्रांजैक्शन होना बाकी है, सबसे ज़्यादा लॉट्स ओपन में कहाँ है वो ढूंढना है। ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए मैं सीधा उस पॉइंट पे आ जाऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी वन थाउजेंड पे है फिफ्टी थाउजेंड Open Interest और थर्टी टू थाउजेंड पे यहाँ पे आप देखेंगे forty seven thousand open interest. So अभी भी forty seven thousand one one two का Open Interest है थर्टी टू थाउजेंड के पीई पे यानी कि पुट ऑप्शन में। सो अब यहाँ पे आपको क्या करना है उसके बारे में हम बात करेंगे। चलते हैं चार्ट की तरफ। ये वाला जो चार्ट है ये आज के दिन का बैंक निफ्टी का चार्ट है और ये वाला जो चार्ट है ये आज के दिन का थर्टी टू थाउजेंड पीई यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका चार्ट है। सो अब ध्यान से सुनिएगा आपको करना क्या होता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी जा रहा है ऊपर, ठीक है, यानी कि बैंक निफ्टी में है पॉजिटिव मोमेंटम। तो जो पुट ऑप्शन है वहाँ पे होना चाहिए नेगेटिव मोमेंटम, क्योंकि कॉल ऑप्शन लोगों को बाई करना चाहिए, क्योंकि प्राइस ऊपर जा रहा है तो कॉल ऑप्शन आप बाई करेंगे तो आपको प्रॉफिट होगा। बट इस जगह पे हो रहा है उल्टा, जो पुट है वहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। सो आपको ये ट्रेड ढूंढना है। मार्केट जा रहा है ऊपर और पुट ऑप्शन जा रहा है वॉल्यूम ऊपर। ये जो पॉइंट है ये आरएसआई है और ये आपका Open Interest है। ये आप इंडिकेटर्स में जाके अप्लाई कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप देखिए सुबह जब मार्केट खुला तो Open Interest काफ़ी कम था। मार्केट यहाँ पे जा रहा है ऊपर और ये Open Interest यहाँ पे बढ़ते जा रहा है। अब यहाँ पे हो क्या रहा है वो मैं बताता हूँ। यहाँ पे जो बायर है वो बन रहा है बेवकूफ़, क्योंकि बायर को लग रहा है मार्केट जाएगा नीचे, यहाँ से मार्केट जाएगा नीचे, ऐसा बायर को लग रहा है। और यहाँ पे सेलर जो है वो सेल कर रहा है। अभी यहाँ पे अगर उसने सेल किया और यहाँ पे अगर बाई किया तो सेलर तो प्रॉफिट बना के निकल जाएगा, बट वहीं बायर ने अगर यहाँ पे बाई किया है तो at some point of time उसको सेल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो सेल जैसे ही करेगा तो उसको लॉस बुक करना पड़ सकता है। सो इस सिचुएशन में अगर आपके पास मार्जिन है तो आप सेल कीजिए। जहाँ पे बैंक निफ्टी पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहा है, यहाँ पे मैंने आरएसआई भी अप्लाई किया हुआ है, सुपर ट्रेंड भी अप्लाई किया हुआ है। फाइव मिनट का चार्ट है, ये पॉजिटिव अपसाइड ट्रेंड दिख रहा है यहाँ पे क्लियरली, बट यहाँ पे पुट में जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। सो इस वजह से यहाँ पे आपको करना है सेल, या फिर आपको कोई भी कॉल बाई करना है। अगर आप बायर हैं तो आप कॉल बाई कीजिए। ये जो इंडिकेशन है ये आपको देखना है। हम, मैंने क्या किया सबसे पहले सेलेक्ट, सबसे ज़्यादा Open Interest कहाँ पे है। अब अगर इस जगह पे ये वॉल्यूम नीचे होता तो ये चार्ट में ओपन ही नहीं करता, जिसमें सबसे ज़्यादा Open Interest होता वो वाली चार्ट ओपन करता और उसे कंपेयर करता। आज के दिन में ये वाले चार्ट में Open Interest सबसे ज़्यादा है, उसके वजह से मैंने ये वाला लिया है। अब ये जो पॉइंट है यहाँ पे आप देखिए, मार्केट ऊपर जा रहा है तो जिन भी लोगों ने बाई किया था ये वाला ऑप्शन वो अब सेल कर रहे हैं, अपना ट्रांजैक्शन क्लोज कर रहे हैं, लॉस बुक कर रहे हैं। तो यहाँ पे Open Interest कम होते जा रहा है क्योंकि जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट होते जा रहा है, लोग, लोग लॉस बुक कर रहे हैं और एग्जिट ले रहे, ले रहे हैं। पर यहाँ पे जिसने सेल किया था वो अभी तक लेके बैठा है और वो अगर ये ज़ीरो हो जाएगा तो पूरा का पूरा प्रीमियम घर पे लेके जाएगा। यहाँ पे सपोज़ आपने 260, 265 पे सेल कर दिया है तो ये स्टॉक, ये जो ऑप्शन का प्रीमियम है वो फॉल होते जाएगा, होते जाएगा और ज़ीरो पे चले जाएगा कल के दिन में एक्सपायरी में। उसके बाद ये पूरा प्रीमियम का प्रॉफिट उनको मिलेगा। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखिए, जब भी आप सेल करते हैं तो आपको मार्जिन ज़्यादा इसीलिए लगता है क्योंकि जो प्रॉफिट है वो लिमिटेड है। अभी यहाँ पे अगर 260 में सेल किया है तो प्रॉफिट will be 260 into twenty five, लेकिन उसी जगह पे अगर मार्केट उल्टी दिशा पकड़ लेता है और ये पुट का प्रीमियम बढ़ने लगता है तो फिर ये अनलिमिटेड लॉस की तरफ ले चलेगा आपको, क्योंकि यहाँ से ये हज़ार भी हो सकता है, दो हज़ार भी हो सकता है। सो इस वजह से ये काफ़ी रिस्की होता है। बाई करने में आपका लॉस लिमिटेड होता है और प्रॉफिट अनलिमिटेड होता है। सेल करने में आपका लॉस अनलिमिटेड होता है और प्रॉफिट लिमिटेड होता है। सो इस वजह से थोड़ा ध्यान से ट्रेड करें। ये जो चीज़ मैंने बताई है यहाँ पे वैसा कॉल ढूंढे जहाँ पे मार्केट ऊपर जा रहा है और पुट का प्रीमियम, पुट का जो Open Interest है वो बढ़ रहा है, इस जगह पे कमाई कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा कोई ऑप्शन मिलता है, अगर आप बाई कर सकते हैं तो इसका ऑपोजिट बाई कीजिए, अगर आप सेल कर सकते हैं तो इसको ही सेल कीजिए, लेकिन कभी भी बिना स्टॉप लॉस के काम मत कीजिए। मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है, बट ये एक strategy है जो आप यूज़ कर सकते हैं। पहले खुद एक दो बार ट्राई कीजिए, डमी ट्रेड्स कीजिए, जल्दबाजी में पैसे मत लगाइए, थोड़ा वेट कीजिए, एक दो बार चेक कीजिए, उसके बाद ये strategy अप्लाई कीजिए। एंड काफ़ी सिंपल strategy है। Option chain में जाके सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जिधर है वो चेक करना है और उसके बाद उसे कंपेयर करना है एक्चुअल चार्ट से। यहाँ पे मैंने लगाया आरएसआई और ये है Open Interest, दोनों ही इंडिकेटर्स आपको इसमें मिल जाएंगे।
ये अभी मुझे लग रहा है कि मैंने थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर पाया हूँ और मुझे लग रहा है आगे मैं और इस पर वीडियोस बनाऊँगा और आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। मेरे हिसाब से लॉन्ग करना सबसे बेस्ट होता है, बट अगर आप ऑप्शंस कर रहे हैं तो ये strategy का इस्तेमाल ज़रूर करें। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.